Discuss another aspects of arc welding electrode. Last के वीडियो में हम लोगों ने इलेक्ट्रोड्स के कोर वायर के मटेरियल के बारे में डिस्कस किया था and types of flux coating को डिस्कस किया था। Now in this video I am going to discuss with you a characteristics of flux और Flux characteristics, यानी कि flux जो electrode के ऊपर लगे होता है, flux की कवर की गई होती है, कवरिंग की गई होती है, उस flux की क्या विशेषताएं हैं, क्या लक्षण हैं, कि उस चीज़ को हम लोग इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो मैंने यहाँ पे लिख रखा है Flux characteristics, यानी कि flux की विशेषता। Flux के बारे में आप लोग जानते ही हैं, लास्ट के वीडियो में मैंने डिस्कस किया है। अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं और ये वीडियो आप लोग पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को विजिट करें और इससे पहले मैंने जो वीडियो डाला है types of flux coating and electrode material करके, उसको आप लोग देखें। Then ये आप लोगों को लेक्चर और ये वीडियो आप लोगों को आसानी से, ये टॉपिक आसानी से आप लोगों को समझ में आएगा दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं कि flux की किस विशेषता के कारण उसको electrode के कोर वायर के ऊपर कोटिंग किया गया रहता है। आखिर क्या ऐसा विशेष flux में होता है जिसकी वजह से electrode के कोर वायर के ऊपर उसके, उसके ऊपर उसको कवर किया जाता है, यानी कि कोटिंग किया जाता है दोस्तों। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं और समझ समझने की कोशिश करते हैं एक एक electrode, एक एक पॉइंट्स को दोस्तों। तो सबसे पहले जो इसकी विशेषता है वो ये है आर्क स्टेबलाइजिंग सब्सटेंस। सब्सटेंस यानी कि दोस्तों पदार्थ, और स्टेबलाइजिंग दोस्तों स्टेबल से बना है स्टेबलाइजिंग, तो स्टेबल यानी कि स्थिर होता है, स्टेबलाइजिंग स्थिरता, स्थिरता। आर्क का मतलब आप लोग समझ ही नहीं रहे। तो आर्क जो flux के अंदर आर्क को स्थिर करने के लिए, स्टेबल करने के लिए पदार्थ होता है। सबसे पहला flux के अंदर जो पहला कैरेक्टरिस्टिक्स या पहला विशेषता, flux की पहली जो विशेषता है वो ये है कि flux के अंदर आर्क को स्टेबल रखने के लिए सब्सटेंस होता है, है ना, उसके अंदर आर्क स्टेबलाइजिंग सब्सटेंस होता है, यानी कि आर्क को स्थिर रखने का पदार्थ होते हैं उसके अंदर। तो चलिए सबसे पहले हम लोग आर्क स्टेबलाइजिंग को समझ लेते हैं कि एक्चुअली में आर्क स्टेबलाइजिंग होता क्या है। तो इसको हम लोग एक ड्राइंग के माध्यम से समझ रहे हैं। मैं यहाँ पे ड्राइंग ड्रॉ कर देता हूँ। तो इस ड्राइंग से हम लोग समझेंगे आर्क स्टेबलाइजिंग को कि आर्क स्टेबलाइजेशन क्या होता है दोस्तों। तो जब फ्रेंड्स आप लोग electrode को वर्कपीस के ऊपर स्ट्राइक कराते हैं या स्क्रैच कराते हैं तो क्या होता है, वहाँ पे आर्क इनिशिएट होता है, वहाँ पे आर्क मतलब कि वहाँ पे आर्क जनरेट हो जाता है। आप लोगों ने देखा भी है प्रैक्टिकली। अब जब आर्क जनरेट होता है दोस्तों तो कभी-कभी क्या होता है कि आर्क जब वेल्डिंग के दौरान मान लीजिए हमें यहाँ से वेल्डिंग यहाँ तक पूरा करना है, तो यहाँ से यहाँ तक फ्रॉम here to here अगर आर्क नहीं बुझता है और पूरी कंप्लीट वेल्डिंग हो जाती है तो हम लोग बोलते हैं कि ये आर्क स्टेबल है, बिना बुझे वेल्डिंग हो गया, बिना बुझे मतलब कि पूरी तरह से अच्छी तरीके से वेल्डिंग हो गया, यानी कि स्टेबल, स्टेबल आर्क है। यही वेल्डिंग के दौरान जब आप लोग वेल्डिंग कर रहे हैं तो कुछ टाइम वेल्डिंग कर रहे हैं, मान लीजिए यहाँ तक वेल्डिंग की है, उसके बाद आर्क क्या हुआ कि वहाँ पे आर्क बुझ गया, या फिर या वहाँ पे electrode का जो बर्न, जो electrode बर्न होता है, मेल्ट होता है, वो बंद हो गया, बर्निंग बंद हो गया, तो उसे हम लोग कहते हैं कि आर्क स्टेबल नहीं है। यानी कि ड्यूरिंग the welding वो बार बार क्या हो रहा है कि आर्क बुझ जा रहा है, फिर हमें स्ट्राइक कराना पड़ रहा है, है ना। तो जब वेल्डिंग के दौरान हम एक बार आर्क को स्ट्राइक किए और आर्क इनिशिएट करने के बाद वो एंड तक आर्क बने रहता है, वेल्डिंग के अंत तक वो बुझता नहीं है, तो उसे हम लोग कहते हैं आर्क स्टेबलाइजिंग, है ना, यानी कि आर्क की स्थिरता, यानी कि वो स्थिर है। आप लोगों ने दोस्तों, मैंने आप लोगों को इसका मैंने प्रैक्टिकल भी कराया था कि सिंपली मैंने रॉड लिया था और ये जो electrode है उसी के ऊपर से मैंने flux हटा दिया था और हटा करके मैं आप लोगों को एक प्रैक्टिकल दिखाया था कि अगर मान लीजिए flux हटा करके और जो उसका कोर वायर है उससे हम लोग अगर वेल्डिंग करते हैं दोस्तों, तो क्या होता है, वेल्डिंग सर्किट पूरा होता है, आर्क भी जनरेट होता है, लेकिन आर्क वो स्टेबल नहीं रहता है। कुछ देर बाद वो क्या होता है कि आर्क बुझ जाता है, फिर हमें क्या करना पड़ता है, स्ट्राइक करना पड़ता है और फिर हमें क्या करता है, आर्क को इनिशिएट करना पड़ता है। तो इस तरह क्या होता है कि उसमें स्टेबलाइजेशन नहीं होता है। सौ मिलीमीटर आपको वेल्डिंग करना है तो उसमें पचास सौ बार वो क्या होगा, आर्क बुझ जाएगा दोस्तों। तो जब वेल्डिंग के दौरान आर्क नहीं बुझता है और लगातार आर्क जलते रहता है और आप लोग की स्मूथ वेल्डिंग करते रहते हैं, तो उसी को हम लोग कहते हैं आर्क स्टेबलाइजिंग। ठीक है दोस्तों, तो इस flux के अंदर क्या होता है कि इस आर्क को स्टेबल करने के लिए कुछ पदार्थ रहता है और वो पदार्थ होता है दोस्तों आपको चौक और मार्बल। यानी कि जो flux होता है, मान लीजिए इसमें flux, ये flux हो गया, तो इस flux में आर्क को स्टेबल करने के लिए चौक और मार्बल मिला होता है दोस्तों। आप लोग याद रखिएगा कि chalk and marble used as a arc stabilizing substance in a flux. Okay दोस्तों, यानी कि flux में चौक और मार्बल को हम लोग as a arc stabilizing substance use करते हैं दोस्तों। ठीक है, तो आप लोगों ने समझ गया होगा कि आर्क स्टेबलाइजिंग क्या है और flux के अंदर जो पहली विशेषता है वो ये है कि वेल्डिंग के दौरान आर्क को स्टेबल रखता है, उसको बुझने नहीं देता है। और इस विशेषता को बनाए रखने के लिए flux में कौन सा सब्सटेंस होता है, कौन सा पदार्थ होता है, तो ये चाक और मार्बल, चौक और मार्बल। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं। आप लोग याद रखिएगा ये क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो चौक एंड मार्बल। नेक्स्ट आते हैं, दूसरा जो पॉइंट है वो ये है डीऑक्सीडाइजर। डीऑक्सीडाइजर डीऑक्सीडाइजर क्या करता है कि डीऑक्सीडाइजर इसमें क्या होता है कि जब हम लोग वेल्डिंग करते हैं दोस्तों, तो वेल्डिंग करते हैं तो वेल्डिंग के अंदर क्या होता है कि बहुत सारे डिफेक्ट्स आते हैं, आने के चांसेस होते हैं, आते कि नहीं, आने के चांसेस होते हैं। अगर हम लोग ढंग से वेल्डिंग ना करें, सही प्रोसीजर यूज ना करें, तब तो डिफेक्ट्स आता है। तो अगर मान लीजिए electrode के अंदर, flux के अंदर, सॉरी flux के अंदर डीऑक्सीडाइजर सब्सटेंस नहीं है, यानी कि डीऑक्सीडाइजर पदार्थ नहीं है उसके अंदर, तो क्या होगा कि वेल्डबीट के अंदर क्या होगा कि पोरोसिटी आएगा। तो अगर flux के अंदर डीऑक्सीडाइजर सब्सटेंस है तो वो क्या करेगा कि वेल्डबीट के अंदर से पोरोसिटी को रिमूव करेगा। दोस्तों मैं आप लोगों को ऑलरेडी पोरोसिटी बता चुका हूं, तो मेरे को यहाँ पे ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करना है। तो आप लोग ये समझिए कि flux के अंदर डीऑक्सीडाइजर सब्सटेंस होता है जो कि पोरोसिटी को प्रिवेंट करता है, यानी कि पोरोसिटी नहीं आने देता है वेल्डबीट के अंदर। दोस्तों अगर मान लीजिए ये डीऑक्सीडाइजर flux में नहीं है तो पोरोसिटी आने का बहुत चांसेस होता है दोस्तों। ठीक है, तो deoxidizer substance is use to prevent the porosity, है ना। तो आगे देखते हैं कि डीऑक्सीडाइजर के रूप में हम लोग कौन से सब्सटेंस को यूज करते हैं दोस्तों। तो एज अ डीऑक्सीडाइजर हम लोग आयरन ऑक्साइड यूज करते हैं, लेमेटाइट यूज करते हैं और मैग्नेटाइट यूज करते हैं, है ना। कोई पूछ सकता है कि flux में अगर डीऑक्सीडाइजर सब्सटेंस है तो वो कौन से सब्सटेंस है, सब्सटेंस का नाम बताइए। तो जो डीऑक्सीडाइजर सब्सटेंस है वो आयरन ऑक्साइड है, लेमेटाइट है और मैग्नेटाइट है, यानी कि ये तीनों सब्सटेंस flux में पाया जाता है। और ये तीनों सब्सटेंस क्या करता है, पोरोसिटी को प्रिवेंट करता है, यानी पोरोसिटी से वेल्डबीट को बचाता है दोस्तों। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट इसके लक्षण पे कि इसके नेक्स्ट विशेषता क्या है। हमने अभी दो विशेषता देखी, तीसरी विशेषता क्या है देखिए, स्लैग फॉर्मिंग सब्सटेंस। इसके अंदर स्लैग फॉर्मिंग सब्सटेंस होता है दोस्तों। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जब electrode को बर्न होता है और वेल्डबीट बनता है, तो वेल्डबीट बनता है तो वेल्डबीट के ऊपर क्या होता है दोस्तों कि एक स्लैग का फॉर्मेशन होता है। आप लोगों ने देखा भी होगा कि इस तरह से स्लैग का फॉर्मेशन होता है, इस तरह से स्लैग का फॉर्मेशन होता है और ये मान लीजिए अंदर में वेल्डबीट है। अब आप लोग ये भी जानते हैं कि स्लैग क्या क्या काम है। ये स्लैग क्या करता है कि हमारे जो एटमॉस्फेरिक कंटेमिनेंट्स हैं, यानी कि जो हमारे वातावरण में अशुद्ध गैसेज हैं, इसको इससे ये प्रिवेंट वेल्डबिट को प्रिवेंट करता है, यानी कि जो हमारे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, उसको क्या करता है, ऑक्सीजन है जैसे मान लीजिए सी ओ टू है या फिर नाइट्रोजन है, इसको क्या करता है ये flux, ये जो स्लैग है कि इसको अंदर इंट्रैप नहीं होने देता है वेल्ड बिट के अंदर या वेल्ड पूल के अंदर, जिससे क्या होता है कि वेल्ड डिफेक्ट नहीं आता है दोस्तों। तो सबसे बड़ा जो Characteristics है या फिर विशेषताएं हैं वो स्लैग फॉर्मिंग सब्सटेंस है, क्योंकि स्लैग अगर फॉर्मेशन नहीं होगा तो हमारा वेल्ड बिट जो एटमॉस्फेरिक कंटेमिनेंट्स है उससे प्रिवेंट नहीं हो पाएगा, उसे हम लोग नहीं बचा पाएंगे, और जब नहीं बचा पाएंगे तो उसके अंदर वेल्ड डिफेक्ट्स आना तय है। तो इसके अंदर जो flux के अंदर स्लैग फॉर्मिंग सब्सटेंस होता है जो कि स्लैग का फॉर्मेशन करता है, स्लैग बनाता है वेल्डिंग के दौरान, और ये स्लैग जो है हमारे वेल्ड बिट को कवर करता है, ब्लैंकेट की तरह उसको कवर कर लेता है, जिससे हमारे जो बाहरी एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड जो गैसेज हैं वो वेल्डबिट के अंदर नहीं जाती हैं और उसके साथ रिएक्शन नहीं कर पाती हैं दोस्तों, जिससे कि हमारा बहुत सारे डिफेक्ट्स से हम लोग बच जाते हैं दोस्तों। अब हम लोग ये देखते हैं कि स्लैग फॉर्मिंग सब्सटेंस के रूप में हम लोग कौन से सब्सटेंस को यूज करते हैं दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिख रखा है कि स्लैग फॉर्मिंग सब्सटेंस के रूप में हम लोग लाइम स्टोन यूज करते हैं और क्ले यूज करते हैं। लाइम स्टोन यानी कि चूना पत्थर होता है, इसको हम लोग यूज करते हैं, यानी कि flux के अंदर लाइम स्टोन और क्ले है ना, दोनों चीज मिक्स होता है दोस्तों, है ना। और ये लाइम स्टोन और क्ले क्या करता है कि स्लैग का फॉर्मेशन करता है, स्लैग बनाता है, और इस स्लैग की वजह से क्या होता है कि हमारा वेल्डबिट सुरक्षित रहता है बाहरी कंटेमिनेंट से। ओके, अब नेक्स्ट पढ़ते हैं और क्या है इसके अंदर और इसकी क्या विशेषता है। नेक्स्ट विशेषता है इसकी fourth number, sorry fourth number है ये flux और क्लीनिंग सब्सटेंस, यानी कि फ्लक्सिंग और क्लीनिंग सब्सटेंस। अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों कि जब हम लोग वेल्डिंग स्टार्ट करते हैं तो वेल्डिंग जब स्टार्ट करते हैं तो जैसे मान लीजिए हम लोग को वेल्डिंग करना है तो वेल्ड बिट के मेटल के सरफेस के ऊपर कुछ मेटल ऑक्साइड्स वगैरह होता है, आप लोग उसको अच्छे ढंग से नहीं साफ कर पाते हैं या हम लोग से कुछ मिस्टेक्स हो जाता है क्लीनिंग के दौरान, तो उस पर क्या होता है कुछ मेटल ऑक्साइड्स रह जाते हैं। तो क्या होता है कि ये जो electrode है, electrode के अंदर जो flux है वो क्या करता है कि उसको क्लीन करता है, उस flux को क्लीन करता है या जो ऑक्साइड है उसको क्लीन करता है। तो जिससे क्या होता है कि वो जो ऑक्साइड्स हैं वो वेल्डबिट के अंदर इंट्रैप नहीं कर पाते, इंट्रैप यानी कि फंस नहीं पाते, और जब नहीं फंसते हैं तो क्या होता है कि हमारा जो वेल्डबिट है वो डिफेक्ट फ्री वेल्डबिट बन मिलता है हमें, और वहां पे स्लैग इंक्लूजन होने का चांसेस नहीं होता है दोस्तों। तो अब हम लोग देखते हैं कि जो क्लीनिंग सब्सटेंस के रूप में हम लोग कौन से सब्सटेंस यूज करते हैं, कौन सा सब्सटेंस होता है flux में। तो क्लीनिंग सब्सटेंस के रूप में लाइमस्टोन होता है और क्लोराइड्स और फ्लोराइड्स, ये तीन सब्सटेंस होता है जिससे हम लोग, जिससे क्या होता है कि वर्कपीस के ऊपर से जो ऑक्साइड्स हैं या फिर मेटल एजेस से जो ऑक्साइड्स हैं उसको रिमूव किया जाता है, क्लीन किया जाता है। साथ ही साथ ये फ्लोडिटी को बढ़ाता है, कंट्रोल करता है फ्लोडिटी को। अब फ्लोडिटी क्या है दोस्तों, जब आप लोग वेल्डिंग करते हैं तो वेल्डिंग करते हैं तो वेल्ड पूल, वेल्ड पूल बनता है। वेल्ड पूल बनता है तो मेटल क्या होता है कि उस स्थिति में मेटल क्या होता है, मेल्ट रहता है, लिक्विड फॉर्म में रहता है। तो कोई भी लिक्विड क्या होता है, फ्लोट करता है, तैरता है। पानी को ही ले लीजिए, पानी को यहाँ पे अगर गिराते हैं और ऐसे कुछ लाइन खींच देते हैं तो पानी क्या करता है, इसी लाइन पे आगे बढ़ने लगता है, यानी कि अब उस वो आगे बढ़ता रहता है ना। तो फ्लोडिटी यानी कि जो मेटल हमारा वेल्डबिट का जो मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में है उसको भी ये कंट्रोल करता है। और अगर ये कंट्रोल ना हो तो फिर हम लोग एक एक्यूरेट वेल्डबिट या फिर good looking weld weld appearance हमें नहीं मिल पाएगा दोस्तों। तो ये भी कंट्रोल करता है दोस्तों, ठीक है। तो आप लोगों को ये भी देख लिया, फोर्थ जो था क्लीनिंग एंड सब्सटेंस जो होता है flux के अंदर। नेक्स्ट आते हैं गैस फॉर्मिंग सब्सटेंस। दोस्तों flux के अंदर गैस फॉर्मिंग सब्सटेंस भी होता है, यानी कि गैस को फॉर्म करने वाला पदार्थ। अब गैस फॉर्म होने से क्या होता है कि जब वेल्डिंग करते हैं दोस्तों तो आप लोगों ने देखा होगा, महसूस किया होगा कि वेल्डिंग के दौरान वेल्डबिट के चारों तरफ धुआं सा बन जाता है, गैस बनता है, धुआं। अब वो धुआं क्या करता है कि ये जो धुआं है वो क्या करता है कि इस वेल्डबिट के चारों तरफ ऐसे ऐसे वेल्डबिट को कवर करता है, स्लैग के साथ, स्लैग को भी कवर करता है, स्लैग के ऊपर रहता है ये धुआं। तो ये भी जो हमारा आ, आ, ये हमारा जो गैस है वो सील्ड करता है वेल्डिंग को, और सील्ड करता है जिससे हमारा जो गैसेज है इसके अंदर ट्रैप नहीं हो पाती, वेल्डबिट के अंदर ट्रैप नहीं होती, तो इससे भी हम लोग को फायदा होता है, वेल्ड डिफेक्ट्स नहीं आते हैं दोस्तों। अब देखिए कि स्लैग फॉर्मिंग सब्सटेंस के रूप में जो flux के अंदर जो सब्सटेंस यूज होता है वो वुड फ्लोर है, यानी कि लकड़ी का पाउडर। जैसे लकड़ी है उसको क्रश करके पाउडर जब बना देते हैं उसी को वुड फ्लोर बोलते हैं, लकड़ी का पाउडर। और सिलोलोस यूज करते हैं दोस्तों, सिलोलोस है ना, ये दो चीज यूज करते हैं, ये दोनों सब्सटेंस का यूज हम लोग करते हैं flux में होता है, किस लिए, गैस जनरेशन के लिए, फिर गैस फॉर्मेशन के लिए दोस्तों, ठीक है। तो अब आइए नेक्स्ट देखते हैं, इसके अंदर बाइंडिंग सब्सटेंस भी होता है दोस्तों। बाइंडिंग सब्सटेंस, बाइंडिंग यानी कि चिपकाना है ना, उसको इकट्ठा करके रखना। दोस्तों आप लोग पता है कि जो flux होता है वो पहले पाउडर फॉर्म में होता है, जैसा कि मैंने आप लोगों को कोटिंग मेथड में बताया था कि flux को सबसे पहले क्या किया जाता है, पाउडर फॉर्म में रहता है, उसको पेस्ट बनाया जाता है, उसके बाद कोर वायर पे इसको इसकी कोटिंग की जाती है। तो दोस्तों जब तक इसके अंदर बाइंडिंग सब्सटेंस नहीं होगा, जब तक इसको इसके अंदर मेटल जो flux के एक एक जो पार्टिकल है उसको एक साथ करने की क्षमता नहीं होगी, उसको जोड़ने की कुछ सब्सटेंस जोड़ने के लिए नहीं डालेंगे, तब तक तो वो नहीं जुड़ पाएगा।
जैसे मान लीजिए कि अगर हम लोग घर बनाते हैं तो सीमेंट सीमेंट किस लिए यूज करते हैं? सीमेंट क्या करता है? बाइंडिंग ही करता है ना। किसको? रेत के पार्टिकल को एक साथ बाइंड करता है, उसको जोड़ता है ईंट के साथ। उसी तरह से core wire material, core wire के साथ flux को चिपकाने के लिए कोई ना कोई बाइंडिंग सब्सटेंस तो यूज करना पड़ेगा। तो बाइंडिंग सब्सटेंस क्या करता है कि कोर वायर को या फिर flux को कोर वायर के साथ क्या करता है, चिपका के रखता है। इसी के लिए हम लोग यूज करते हैं। अब बाइंडिंग सब्सटेंस के रूप में हम लोग यूज करते हैं पोटेशियम सिलिकेट। क्या करते हैं? पोटेशियम सिलिकेट या फिर सोडियम का यूज करते हैं दोस्तों। आप लोग यूज याद रखिएगा, सोडियम या फिर पोटेशियम सिलिकेट यूज करते हैं फॉर अ बाइंडिंग पर्पस, है ना। तो I hope आप लोगों ने समझ, आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इसी सब लक्षण की वजह से, इसी सब विशेषता की वजह से हम लोग क्या करते हैं कि flux के ऊपर, सॉरी electrode के ऊपर flux की कोटिंग की जाती है। अगर flux की नहीं कोटिंग करते हैं तो ये जितनी भी विशेषताएं हैं वो electrode में नहीं रहेगी। अगर ये विशेषताएं नहीं रहती है तो you can not get a sound weld. का सारा जो characteristics आप लोगों को electrode में होना चाहिए, और ये electrode में तब होगा जब उसके ऊपर flux की कोटिंग रहेगी दोस्तों, ठीक है। तो I hope आप लोगों ने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा, आप लोगों को समझ में आया होगा। नेक्स्ट के वीडियो में मैं आप लोगों को flux के पर्पस के बारे में बताऊंगा कि अगर ये वीडियो आप लोगों को समझ में आएगा तो आसानी से आप लोग समझ पाएंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for your kind attention.